हेलो दोस्तों, मैं poonam shah ummed classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही बढ़िया मस्त तरीके से वोकैब याद कर रहे होंगे और परीक्षा की तैयारी जो है आपकी बहुत मजबूती से चल रही होगी। और इंग्लिश के डर को भगाना है तो पहले you have to face vocabulary. Vocabulary को फेस करेंगे तो ग्रामर तो ऐसे चलेगी जैसे बिल्कुल बोलते हैं ना कि स्मूथली, जैसे हाथ से हमारे क्या फिसल जाती है, बर्फ बार बार फिसल जाती है, वैसे ही आपको स्मूथली ग्रामर याद हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो आज जो इंग्लिश का फाउंडेशन बैच जो हम चला रहे हैं, जिसमें आपकी वोकेबलरी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन हम कर चुके हैं, फ्रेजल वर्ब का आपका चल रहा है। तो जो भी बच्चे आईएएस, आरएएस, पटवारी, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम है, जहां जहां गवर्नमेंट एग्जाम में आपके इंग्लिश आ रही है, उन सभी की तैयारी अभी हम करवा रहे हैं। जो online classes है भाई, जो फ्री में ज्ञान मिल रहा है वो तो ले लो आप, लेकिन दिक्कत क्या होती है मैं बता दूं, हर एक स्टूडेंट के साथ ये दिक्कत है रेगुलरिटी। रेगुलरिटी नहीं होने के कारण क्या होता है, उसकी परीक्षा में भी इरेगुलरिटी लग जाती है। ध्यान रखना, ये जो मार्क्स एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर ये कम होने का मतलब है कि कहीं ना कहीं आप इरेगुलर थे। ठीक है, तो अगर इसको रेगुलरिटी में लाना है तो सबसे पहले आपको खुद स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा। चाहे कोई कुछ भी बोले, आपको अपनी क्लास लेनी है मतलब लेनी है। यस तो यस, नो तो नो। वो करना आप सीख गए तो आप अपने लक्ष्य को बहुत जल्द प्राप्त कर लोगे, क्योंकि 2023 गोल्डन ईयर है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेजल वर्ब का। जिन्होंने भी क्लास को लाइक नहीं किया वो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। साथ में सब्सक्राइब नहीं कर रखा चैनल को तो आप सब्सक्राइब भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों आगे हम चलते हैं। जिसने भी ummed classes के TELEGRAM चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर ले, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें। और ये कॉन्टैक्ट नंबर है, इस कॉन्टैक्ट नंबर को आप सेव कर लीजिए। कोई भी आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा इंग्लिश से रिलेटेड तो आप इस नंबर पे भेज सकते हैं। आपको कोई डाउट भी है वो भी आप व्हाट्सएप पे हमसे बात कर सकते हैं, कॉल भी आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, to make no bones about. To make no bones about यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि बिना हिचकिचाहट के आपने क्या कर लिया, स्वीकार कर लिया। बिना हिचकिचाए, बिना हिचकिचाए।
स्वीकार करना, स्वीकार करना। तो देखिए क्या होगा, पहली बात तो क्वेश्चन में ऊपर ही ऊपर आपको क्या दी हुई, इडियम या फ्रेज, और ला, लास्ट में आपको क्या बताना है, आपको यहाँ पर मीनिंग्स आपको बतानी है। तो स्पेंड क्विकली, जल्दी से खर्च कर देना। To be victorious in an argument, यानी कि कोई भी आर्ग्यूमेंट चल रहा है, कोई भी झगड़ा किसी का चल रहा है, बहस चल रही है, उसमें भाई हमें तो जीतना ही जीतना है, बहस में जीतने वाला। टू क्वेरल कॉन्स्टेंटली, लगातार झगड़ा करने वाला। टू एक्सेप्ट विदाउट हेजिटेशन, यानी कि बिना किसी हिचकिचाहट के आपने एक्सेप्ट कर लिया। It means to make no bones about. बोलते हैं ना, अब कोई भाई ये तो बिना हड्डी का है, लचीला है, तो इसको तो कैसे भी आप मोल्ड कर लो हो जाएगा। तो इसका मतलब यही तो हुआ कि जैसी शेप में आप ढाल सकते हो वैसे, तो उसने कैसे बिना किसी हिचकिचाहट के यस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, to poke one's nose into, to poke one's nose into, इसका मतलब क्या होता है कि भाई नाक अड़ाना, जैसे बोलते टांग अड़ाना, तो यहाँ पे नाक आ रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब है हस्तक्षेप करना, हस्तक्षेप करना। तो देखिए क्या हो जाएगा, to have a lively time, अच्छा समय बिताना। टू कॉज डिस्ट्रक्शन, यानी कि कारण, टू कॉज डिस्ट्रक्शन, बाधा उत्पन्न करना, और टू इंटरफेयर, हस्तक्षेप करना। To put the best effort, अपने तरफ से पूरे पूरे अच्छे प्रयास करना। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, टू इंटरफेयर। तो to poke one's nose into means क्या करना, इंटरफेयर करना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, to take time by forelocks, तो क्या हो जाएगा इसका, देखिए to take time by forelocks का मतलब है कि जो देखो क्लॉक और फॉरलॉक, तो यानी कि समय का पाबंद होना, समय का पाबंद होना। तो क्या हो जाएगा आपका, देखिए इसमें आपको बताना है क्या हो जाएगा। हॉर्टी कौन होता है, जो घमंडी होता है, ठीक है, घमंडी। आर्ग्यू का, एग्री का मतलब सहमत होना होता है, टू एग्री। अवॉइड का मतलब कि ध्यान ही नहीं देना, ठीक है। और टू बी पंक्चुअल मतलब समय का बिल्कुल क्या रहना, पाबंद रहना। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, to take time by forelocks का मतलब है to be punctual. Next one is to tighten one's belt. To tighten one's belt का मतलब क्या होता है कि कमर कस के बिल्कुल आप तैयार हो जाइए क्योंकि एग्जाम नजदीक आने वाला है। तो क्या होता है, टू टाइटन वंस बेल्ट का मतलब है कि सतर्क हो जाओ भैया, अब तो सतर्क रहना, ठीक है। तो टू बी अलर्ट, अलर्ट हो जाना, सतर्क हो जाना, विथ फुल फोर्स, पूरे बल से। और थर्टीन तो पता है ही आपको, रिवायर यानी कि डे ड्रीमिंग, यानी कि आप क्या कर रहे हो, दिन में सपने देख रहे हो। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए हो जाएगा, टू बी अलर्ट यानी कि सतर्क रहना। और आपको भी अभी 2023 है तो आपको क्या करने का, क्या करना है, you have to, you have to be tighten your belt, आपको अपनी कमर कस के तैयार हो जाना है। नेक्स्ट देखिए a moot point. A moot point का मतलब क्या होता है, देखिए बताइए आप। मूट पॉइंट का मतलब बताइए क्या होता है, सुना हो तो आपने। क्राई इन वेन यानी कि व्यर्थ में रोना, अनडिसाइडेड या कंट्रोवर्शियल जिस पे कोई भी निर्णय नहीं आया हो उसे कहते हैं अनडिसाइडेड, जो विवाद में हो। एन इनप्रैक्टिकेबल प्लान, जो अव्यवहारिक जो प्लान होता है, निर्णय हो, योजना होती है। और अ स्ट्रेंज पर्सन, बिल्कुल ही कैसा पर्सन है, अलग प्राणी है। तो क्या हो जाएगा मूट कोर्ट का मत, मूट पॉइंट का मतलब क्या होता है, जो चीजें विवाद में है, विवादास्पद है, उसे कहते हैं मूट पॉइंट। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाता है, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो अनडिसाइडेड है, जिस पे अभी कोई निर्णय नहीं आया है और जो कंट्रोवर्शियल है। एन ओपन बुक तो मैंने आपको बता ही दिया, एन ओपन बुक का मतलब क्या होता है, कोई भी सीक्रेट नहीं होना, ये कर चुके हैं हम। An open book no secret. Puzzled मतलब क्या होता है, पजल्ड हो जाना, और डेंजर का मतलब क्या होता है, खतरे में होना। इल फीलिंग का मतलब होता है कि आपको बुरी फीलिंग्स आना। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कट अबव। अब कट अबव का मतलब क्या होता है, तो कट अबव का मतलब होता है आपका बेहतर होना। क्या होना, बेहतर आपका होना। तो देखिए रिसीव ग्रेट अप्लॉज, बहुत शाबाशी मिलना, वेरी नियर बहुत पास होना, रुइन मतलब बर्बाद, और सुपीरियर मतलब होता है बेहतर होना, सबसे ऊपर होना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, कट अबव। क्लियर। नेक्स्ट देखिए गेव द गेम अवे। तो गेव द गेम अवे का मतलब क्या होता है, तो गेव द गेम अवे का मतलब होता है कि पूरा का पूरा तुमने तो भाई मेरा चिट्ठा ही खोल दिया, पूरा भेद ही खोल दिया। तो भेद खोलना, भेद खोलना, तो मर्डर करना, हत्या करना तो होगा नहीं। टू फ्लैटर सुपीरियर्स, चापलूसी करना नहीं होगा बड़े लोगों की। अनकंट्रोलेबल सिचुएशन, सिचुएशन बिल्कुल कंट्रोल से बाहर हो जाना। गेव आउट द सीक्रेट, सारे राज्य सारे रहस्य बता लेना। जैसे कि राम जी को किसने बताया था कि रावण कैसे मर सकता है, विभीषण ने बताया था। तो gave away the game away, तो यानी भेद खोलना, gave the game away. Next देखिए get a raw deal. Get a raw deal, इसका मतलब क्या होता है, रॉ डील का मतलब होता है बुरा व्यवहार करना, बुरा व्यवहार करना होता है। तो बताइए यहाँ पे ट्रीट बैडली होगा, डिसमिस का मतलब बर्खास्त कर देना, इंटेलिजेंस तो पता है ही आपको, बुद्धि, बुद्धि, और स्ट्रिक्ट का मतलब होता है बिल्कुल ही क्या रहना, स्ट्रिक्ट रहना, ठीक है। और देखिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ट्रीटेड बैडली, बुरा व्यवहार करना, तो गेट अ रॉ डील मतलब बुरा व्यवहार करना। नेक्स्ट देखिए हार्ड प्रेस्ड, जो चीजें बहुत ही क्या होती है, हार्ड प्रेस होती है, उसे हम क्या कहते हैं। हार्ड प्रेस का मतलब कि जिसको दबाने में परेशानी होती है, तो क्या हो जाएगा, परेशानी में होना, परेशानी में होना। तो देखिए यहाँ पे समवॉट डीफ, यानी कोई क्या है, डीफ है, बहरा, इन डिफिकल्टीज, परेशानी में होना, शॉर्ट ऑफ मनी, पैसे की कमी होना, a work requiring very great effort, ऐसा काम जिसमें बहुत सारा प्रयास, बहुत सारी आपकी क्षमता लगती हो। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डिफिकल्टीज, इन डिफिकल्टीज, परेशानी में होना। तो हार्ड प्रेस्ड का मतलब क्या होता है, परेशानी में होना। नेक्स्ट देखिए इन अ टाइट कॉर्नर, और टाइट कॉर्नर वाला मैंने अभी बताया था आपको क्या होता है टाइट कॉर्नर वाला। टाइट कॉर्नर वाला होता है कि बिल्कुल ही कठिन परिस्थिति में होना, कठिन परिस्थिति में होना, कठिन परिस्थिति में होना। तो देखिए अलोन का मतलब अकेले, सीक्रेट रहस्य, इन डिफिकल्ट, और अल्टीमेटली कि भाई बाद में मुझे तो पता था ऐसा ही होगा अल्टीमेटली, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर होगा। ले डाउन आर्म्स, बताओ क्या होगा। आर्म्स का मतलब होता है शस्त्र वगैरह है, वो क्या कर दिए, अब आपने छोड़ दिए हैं, तो अपने आप को क्या कर दिया है भैया, सरेंडर कर दिया है, आत्मसमर्पण कर दिया है, आत्मसमर्पण करना। तो टू सरेंडर। कन्फेस का मतलब होता है स्वीकृत कर लेना जो भी आपने अपराध किया है। नॉट ऑन गुड टर्म्स, सही नहीं होना, ओकेजनली अक्सर होता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, सरेंडर करना। नेक्स्ट देखिए, जो भी बच्चे इन सबकी तैयारी करें आईएएस वगैरह, इनकी सबके लिए इंग्लिश प्लस वोकेबलरी का बैच स्टार्ट करने वाले हैं। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो इच्छुक हैं, जो चाहते हैं हाँ मैम हमें भी इंग्लिश से बहुत प्रॉब्लम होती है, हमें भी इंग्लिश बहुत परेशान करती है, तो टेंशन बिल्कुल नहीं रहे, इन क्लासेस को आप रेगुलर देखते रहें। जैसे ही ऑफर आएगा तो चूक मत जाना उस ऑफर से। मिनिमम रेट पे आपको बहुत अच्छा कोर्स आपको बना करके देंगे, उसके बाद आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ऑन द लेवल का मतलब क्या होता है? तो ऑन द लेवल का मतलब होता है आपका एक जैसे विचारों वाला होना। बोलते हैं ना मेरे लेवल का नहीं है, तो एक जैसे विचारों, एक जैसे विचारों वाले। तो वेटिंग नर्वसली फॉर रिजल्ट, यानी कि आप वो सोच रहे हो अरे भाई मेरा रिजल्ट आ रहा है, पता नहीं क्या होगा, पता नहीं क्या, आधे टेंशन में तो वही आ जाते हो, ठीक है। मेंटली कंपेटिबल यानी कि जिनके विचार क्या हो, मिलते हो। चिल्ड्रन और टॉलरेट और एंड्योर, किसी को सहन करना, तो राइट आंसर क्या होगा, मेंटली कंपेटेबल। बोलते हैं ना यार इनका दिमाग तो आपस में मिलता हुआ है, तो वो होता है आपका मेंटली कंपेटेबल, एक जैसे विचारों वाले। नेक्स्ट देखिए सैंग फ्रॉइड। अब सैंग फ्रॉइड का मतलब क्या होता है? सैंग फ्रॉइड का मतलब देखिए क्या होगा, जो, जो धैर्यशाली इंसान होता है, जो शांत व्यक्ति होता है, उसे बोलते हैं हम सैंग फ्रॉइड। और ये पूछा गया है आपके एग्जाम में भी, तो अंडरस्टैंड द हिडन मीनिंग, छिपा हुआ मीनिंग निकाल लेना। सिग्निफिकेंट डे, ठीक है, महत्वपूर्ण दिन। और इसको है ना, इसका इडियम मैं लिख देती हूँ, अ रेड लेटर डे होता है, अ रेड लेटर डे यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण दिन। और टू बी कंप्लेसेंट, किसी को मनाना। और यहाँ पे कंपोजर मतलब है कि धैर्यवान व्यक्ति होना, शांत करने वाला व्यक्ति होना। तो राइट आंसर आपका डी होगा। टू बीट द एयर, <laughs> ये तो बहुत ही अच्छा है। टू बीट द एयर का मतलब क्या होता है? क्रिटिसाइज, किसी की आलोचना करना, रिसेंबल्स, नकल करना, टू मेक यूजलेस एफर्ट, व्यर्थ में प्रयास करना, टू गेट इनटू ट्रबल यानी कि मुसीबत में फंस जाना। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, टू मेक यूजलेस एफर्ट, व्यर्थ में प्रयास करना, व्यर्थ में प्रयास करना, उसे कहते हैं हम to beat the air. To cut the Gordian knot, अब बताओ इसका क्या होगा? To cut the Gordian knot का मतलब क्या होता है? तो to cut the Gordian knot का मतलब होगा आपका कि to cut the Gordian knot का मतलब होता है कि कैसी भी प्रॉब्लम हो, कितनी भी कठिन से कठिन परिस्थिति हो, उसको भी आप सफल कर लेना। तो कठिन समस्या, समस्या को हल करना। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? To solve a difficult problem. Have no influence, प्रभाव ना होना। अपोलोजाइज, देखो अपोलोजाइज की स्पेलिंग पे भी आप ध्यान देना, क्षमा करना होता है। कंप्लीट फेलियर, पूर्ण रूप से असफल हो जाना। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? To solve a difficult problem. तो बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। To hit the jackpot, jackpot लग गया भाई।
तो क्या हो जाएगा? जैकपॉट बोलते हैं ना, जैकपॉट लग गया, यानी कि अप्रत्याशित लाभ, जिसका आपने सोचा भी नहीं था, जिसकी आपने आशा की ही नहीं थी, ऐसा लाभ आपको हो गया, तो उसे कहते हैं अप्रत्याशित प्रॉफिट। यानी कि आपका क्या हो जाएगा? बिकम ऑर्डरली, यानी कि ऑर्डरली होना, और टू गो अगेंस्ट मेजोरिटी, यानी कि मेजोरिटी के अगेंस्ट जाना, बहुमत के अगेंस्ट जाना, टू स्पीक कन्विंसिंग, इस तरह से बात करना कि सामने वाला मान जाए, और टू मेक मनी अनएक्सपेक्टेडली, अचानक से आपका जैकपॉट खुल गया और पैसे बरस गए भैया, तो क्या हो जाएगा? टू मेक मनी अनएक्सपेक्टेडली। तो डी इस आंसर बिल्कुल सही है। To make both end means, very important है, एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन सही है। देखो to make both ends meet का मतलब होता है कि बड़ी ही मुश्किल से आप क्या चला रहे हो, खर्चा चला रहे हो अपना, बड़ी मुश्किल से खर्चा चलाना। तो यहाँ पे टू वर्क कॉन्स्टेंटली, निरंतर प्रयास करना, to earn only for basic need, अपना जो भी गुजार करने का है, जो हमारी नेसेसरी चीजें हैं, बेसिक चीजें हैं, उनके लिए केवल अर्न कर पाना। स्क्वेंडर मनी, धन को बर्बाद करना, और टू से समथिंग माइल्डली, किसी को भी निम्रता से क्या करना, बात करना, विनम्रता से माइल्डली, ठीक है, शांत होकर के किसी से बात करना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, to earn only for basic need, इतना ही कमा पा रहे हो कि अपनी बेसिक जो जरूरतें हैं उनको पूरा कर पा रहे हो। नेक्स्ट देखिए, to rule the roost. To rule the roost का मतलब क्या होता है? प्रभावशाली, प्रभावशाली व्यक्ति द्वारा निर्णय लेना। तो देखिए क्या हो जाएगा, टू बी एक्यूरेट, बिल्कुल सही होना, टू फाइंड फॉल्ट, उसमें गलतियां ढूंढना, टू स्टडी लॉ, विधि का अध्ययन करना, powerful person making all the decisions. तो राइट आंसर, रूल का मतलब क्या होता है भाई, शासन चला रहा है, द रूस्ट यानी कि जो पावरफुल व्यक्ति है वही क्या कर रहा है, वहां का शासन चल रहा है, वही निर्णय ले रहा है। तो डी बिल्कुल आपका इसमें सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए next, to run into rough weather, क्या मतलब होता है इसका? परेशानियों का, परेशानियों का सामना करना, सामना करना होता है, परेशानियों का सामना कर रहा है। तो मीट बाय चांस बोलते हो ना कि हम तो मिल गए अचानक से, ठीक है। एनकाउंटर डिफिकल्टीज, तो उन एनकाउंटर करना किनका, डिफिकल्टीज का, परेशानियों का सामना करना। अपोज स्ट्रांगली यानी कि आप पूरे मजबूती रूप से क्या कर रहे हो, विरोध कर रहे हो। To do, try to do the impossible यानी कि जो असंभव चीजें उनको भी करना। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, एनकाउंटर डिफिकल्टीज। तो राइट आंसर बी हो जाएगा, एनकाउंटर डिफिकल्टीज। नेक्स्ट देखिए, to turn a deaf ear, to turn a deaf ear का मतलब क्या होता है? तो टू टर्न डीफ ईयर का मतलब होता है कि आप बोलते हैं ना कि मेरी बात का तो ये अनसुनी कर जाते हैं, तो ध्यान नहीं देना, ध्यान नहीं देना, तो इसको हम क्या कहेंगे, to show, to show sign होगा ये, to show sign, sign of cowardice, यानी कि वो बोलते हैं ना कि आ, जो डरपोक व्यक्ति होता है तो वो शो करना। उसके बाद में सस्पेक्ट अ ट्रिक, किसी की चापलूसी पकड़, किसी की आपने क्या पकड़ ली कि क्या छल कर रहा है वो, वो पकड़ लेना। डिसरिगार्ड का मतलब होता है सम्मान करना। टू मेक वंस वेन, व्यर्थ में करना, ठीक है। अब देखिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा इसमें कि भाई ध्यान नहीं देना, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डिसरिगार्ड करना, ठीक है, डिसरिगार्ड करना, ठीक है। और टू मेक वंस वेन का मतलब होता है घमंडी होना, तो राइट आंसर सी आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए वॉकिंग ऑन एयर, बताइए क्या हो जाएगा, वॉकिंग ऑन एयर का मतलब क्या होता है? तो वॉकिंग ऑन एयर का मतलब होता है कि भाई आज तो मेरे कदम जो हैं हवाओं में मैं चल रही हूँ, तो हवाओं में मैं चल रही हूँ तो हैप्पी होना, खुश होना, खुश होना, खुश होना आपका हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें देखिए खुश होना आपका हो जाएगा, डेस्पाइस, क्वारल ओवर ट्राइफल, छोटी बातों पे झगड़ना, ऑब्सेशन अबाउट समथिंग, किसी भी चीज का क्या होना, जुनून होना, और टू बी हैप्पी, खुश होना। तो राइट आंसर आपका क्या आ जाएगा, सी आपका इसमें बिल्कुल राइट आंसर आ जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये समझ में भी आ रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप लोगों को ये जल्दी लग रहा हो कि मैम पता नहीं होगा या नहीं होगा हमारा, हमें समझ में नहीं आ रहा, लेकिन आप धीरे धीरे जब इन चीज़ों को यूज़ करेंगे तो आपके समझ में आएगी कि हम क्या कर रहे हैं। तो देखो वॉकिंग ऑन एयर यानी कि बोलते हैं ना आज मेरे पाँव जमीन पर नहीं है तो कहाँ पे है भाई, हवा में है, तो हैप्पी होना। A bird's eye view, a bird's eye view का मतलब होता है सरसरी नजरों से, सरसरी नजरों से।
भाई चिड़िया जो है वो सरसरी नजरों से ही तो देखती है, एक चिड़िया। तो देखिए अ जनरल व्यू, सामान्य रूप से देखना, अ क्राई इन वेन, बिना व्यर्थ में ही रो रहे हो, ठीक है। एन अनफोर्सिन कॉम्पिटिटर, ऐसा आपको क्या मिल गया, कॉम्पिटिटर मिल गया आपका जो कि आपने सोचा ही नहीं था। Something to be proud of, किसी चीज पे गर्व होना। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, a general view. Bird's eye view मतलब अ जनरल व्यू, ठीक है। हर एक चीज को आप क्या देख रहे हो, सामान्य तौर पे देख रहे हो। फूल्स पैराडाइज, अरे वाह वाह वाह, कितना अच्छा आया है देखो। फूल्स पैराडाइज का मतलब होता है, देखिए फूल्स पैराडाइज का मतलब क्या होता है कि बिना बात आप क्या कर रहे हो, अपने आप ही खुश हो रहे हो, मूर्ख बन रहे हो, अपने आप को भी बना रहे हो। तो क्या हो जाएगा आपका कि ऐसी खुशी जो झूठ पर आधारित हो, झूठों पर आधारित जो खुशी होती है, खुशी होती है वो आपकी क्या कहलाती है, फूल्स पैराडाइज। तो देखिए क्या होगा, an achievement of which one can be proud, एक ऐसा अचीवमेंट जिसपे आपको घमंड होना चाहिए, जिसपे आपको गर्व होना चाहिए। Happiness based on false hopes, ऐसी जो झूठी उम्मीदों पे टिका हुआ है, तो राइट आंसर आपका बी होगा। अ डे ऑफ फेस्टिविटी, ठीक है, अवसर मनाने वाला। और अ डिफिकल्ट प्रॉब्लम क्या हुआ, आपकी जो समस्या है, कठिन समस्या। अब देखो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। A man of straw, a man of straw का मतलब क्या होता है, अ मैन ऑफ स्ट्रॉ का मतलब होता है जिस इंसान पर कोई प्रभाव ही ना पड़ा हो। तो क्या हो जाएगा, देखिए स्कॉलर तो वो पढ़ने वाला होता है, स्कॉलर बुद्धि जो जीवी होता है। अ मैन ऑफ एबिलिटी योग्य व्यक्ति, one who has no influence जिस पे कोई प्रभाव ही नहीं हो, और one who changes one's opinion और पार्टी, यानी कि जो किसी की राय बदल दे, कोई पार्टी बदल दे, ऐसा वो करता हो तो उसे हम क्या कहते हैं। तो मैन ऑफ स्ट्रॉ का मतलब है जिस पे कोई प्रभाव नहीं हो, यानी प्रभावहीन व्यक्ति की बात कर रहा है ये। और मैन ऑफ स्ट्रॉ का मतलब क्या होता है, प्रभावहीन व्यक्ति होता है। तो ये 25 अगर idioms आप बहुत अच्छे से कर लेते हो, एक एक सीरीज है, एक एक आपको समझना है और आपको ये समझ में भी आ रहा होगा, और आप इंग्लिश रीडिंग जितना हो सके उतना आप करिए, ठीक है। कोई प्रॉब्लम होती है तो आप बेझिझक नंबर आपको दिए हुए हैं, मैं आपको डेली इसलिए बताती हूँ कि आप लोग टेंशन बिल्कुल ना ले, क्योंकि आधा तो स्टूडेंट टेंशन से मर जाता है। और कई स्टूडेंट है, मैं आपको कह रही हूँ, आपको मेंटली कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा तो अपने आप को सपोर्ट करना है ना भाई लोगों, तो खुद के मन को मजबूत करना होगा। कोई कहता है तो कहने दो, लेकिन अपना प्रयास आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि ये प्रयास ही आपको आगे जाकर जिताएगा। मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि आप लोगों का सिलेक्शन कैसे हो, तो इसके लिए UMMED CLASSES आपके साथ में वैसे ही खड़ा है जैसे अर्जुन के साथ में श्री कृष्ण सारथी बनकर खड़े हुए थे और उसने अंत में युद्ध जीत लिया था, वैसे ही UMMED CLASSES भी आप लोगों के साथ में उस सारथी की तरह, उस ऐसे स्ट्रॉन्ग पिलर की तरह आपके साथ में खड़ा रहेगा कि हाँ, आपको डर नहीं लगे। एग्जाम में भी जो गलती करनी है अभी कर लो, एग्जाम में गोला गलत नहीं भर के आना। जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ही आपकी इंग्लिश सुधरेगी, because practice makes a man perfect. तो दोस्तों ऐसे ही आप लोग ये क्लासेस रेगुलरली देखते रहिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो आप सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन पर आप क्लिक कीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में Idioms और Phrases के साथ में। Thank you so much, good night all of you.